नमस्ते दोस्तों आज हमें का लोजिन डिवाइस के बारे में जानते हैं इस डिवाइस को आपने हमारे कुछ वीडियो में देखा है पर आज मैं आपको इसका एक डेमो दिखाना चाहते हूं कि आप इसको खुद कैसे यूज कर सकते हैं बहुत अच्छा आर्किटिक्चर इस देखें अगर आप इसको देखें तो इसका मेकिंग बहुत ही ब्यूटिफुल है कितना अच्छे तरीके से आप इसमें लाइट को एज़ेस्ट कर सकते हैं यह जो लाइट यहां पर लगी हुए देख सकते हैं यह ओन आफ का स्विच है अभी इसमें बैटरी नहीं डाली पर आप को देंगे फिर लेंसे को आप लगा पाएंगे आपके पास एक फैसिलिटी है कि अपने नूस-पैड को एज़श्ट कर सकते हैं इसमें सिर्फ एक ही आपको एज़स्मेंट नहीं मिलता है कि आप फ्रेम को एज़श्ट कर सके तो यह फ्रेम काफी सॉफ्ट एं फ् पहन पाता है अब अगर इसके साथ आने वाले लेंस के बारे बात करें तो आप देखेंगे कि इसमें भी आपको पांच लेंस मिलते हैं हमेशा आप देखिएगा जब यह डिवाईस में इस टाइप ए कुछ डिवाईसे जो हमारे पास हैं जिसमें आपको सिर्फ एक ही लेंस लगाने का option available है तो उसमें पांच लेंस का setup को मिलता है बाकि जब डबल लेंस लगाने का हम आपको option देते हैं तो आपके पास 4 लेंस का option लेता है क्योंकि आप कोई भी combination को use कर सकते हैं अब देख लीजे यह लेंस है अगर इस लेंस को ठीक से देखा जाए तो देखिए एक flat surface है और एक curved surface है अब खुद ही समझ पाएंगे देखिए यह flat हिस्सा है और यह curved है तो जो curved हिस्सा है वो हमेशा बाहर की तरफ होता है और flat हिस्सा अंदर की तरफ यह अपने push किया और lens fit अब patient अपने requirement के हिसाब से position इसकी भी adjust कर सकता है यह जो position है इसको भी patient अपने requirement के हिसाब से adjust कर सकता है मानिए उसको दूर में लिखावा एक प्रेजेंटेशन पढ़ना है उसने ग्लास को अप किया तो यह अप गेज से उपर के अप गेज से वो दूर में लिखेवे उपर लिखेवे चीजों को पढ़ सकता है अब यह नॉर्मल अपना computer distance को अब वो पढ़ना चाता है तो ऐसे प reading writing के लिए इसको adjust कर सकते ताकि वह डावन गेज में reading कर सके है कि जाए यहां पर सॉफ्ट पैड रहता है जो हमारे सर के पास लगावा रहता है इसमें अंदर भी यहां पर सॉफ्ट पैडिंग देवी है यहां नोस पैड भी बहुत सॉफ्ट है और यह पैड़े रिया है त तो जो भी lens का जो weight है वो पूरे इस specs में divided है तो ऐसा नहीं होता कि नाक की ओपर में चशमे का बहुत जादा pressure आता हो, ऐसा नहीं होता है weight पूरी तरीके से divided है और यह चशमा भी बहुत हल्का है, तो patient इसको comfortably use कर सकता है इस चशमे की सिर्फ एकी limitation है से जाते हैं 2.5 एक्स जो आपने देखा भी लगावा है नेक्स्ट है यह 2.5 एक्स यह है 2 एक्स 1.5 एक्स और यह 1 एक्स तो इन 5 लेंज के कॉम्बिनेशन से यह चश्मा बना है उमीद है आपकी इस डिवाइस से रिलेटेट जो भी क्वेरी थी वो हमने शॉट आउट किया इसके अलावा भी आपकी कोई क्वेरी है तो हमें कमेंट बॉक्स में जबाएंगा है जरूर लिखे और हमसे जहां तक हो पाएगा हम आपकी हेल्प करेंगे धानेवाद